आज है हमारा 83 जहां पर हम देखने वाले हैं कि हम लोग प्लेस का कॉंटेक्ट स्रेक्शन कैसे बनाएंगे अपने प्रजेक के अंदर तो यह बेसिकलि हम लोग का रिया का फोल्डर है इसको उपन करेंगे वीस कोड के अंदर तो इसको मैं राइट क्लिक करके शो मौल कि अंदर ओपन हो जाएगा और मैं इसको क्लोज करके सिंप्ली यहां पर जो मैंना टर्मिनर है इसके अंदर जाके मैं रिखूंगा क्लियर एंड अपना फाइल करने के बाद मैं लिखूंगा और यह मेरा वेबसाइट जो है यहां पर पहनोंगे तो अभी तक हैं अपने व अब बहुत सेक्शन लोग और करने वाले हैं बहुत सेक्शन में लोग ने इतना चारी चीज़े जो कर दिया है तो अब मैं क्या करूंगा सिंप्ली यहां पर आऊंगा और मैं सिंप्ली एक इमेज जो है वहाप पर मैंने इंस्टॉल कर रखा है इसको मैं आपको दिखाता ह इसके अंदर पब्ली के अंदर यहां पर मैं पेस्ट करता हूं तो मैं इसको यहां पर यूज कर सकता हूं तो मैं इसको यहां पर यूज कर सकता हूं तो मानों जैसे मैं इसको लिनेम करके सिंप्ली मैप दिखता हूं तो यहां पर मैंने बेसिकल एक मैप नाम का फोल्डर क यहां पर आपके देखों मेरा जो है बन करूंगा स्लाइड से बन करूंगा और यह भी बन करूंगा तो पब्लीक अंदर में पास एक map फोल्डर है जिसमें कितीन ही में दोगा है तो मैं करूंगा मैं simply यहां पर आके देखोंगा यहां पर और slash about में slash map slash map underscore one dot jpg करके मैं सब्डेटर करूंगा तो यह मेरे को map यहां पर देखने को मिल जाएगा ठीक है तो इसी को बेसिकल मुझा यूज करने वारे हैं यहां पर अपना अगले सेक्शन में तो मैं यहां यहां पर components के अंदर एक और complete बनांगा जिसताना में रखूंगा about about और about map.jsx यहां यहां पर rcc करके मैं यह काई class-based component बनाना हूंगा इसके साथ साथ about map.jsx बनाने के बार में क्या करना पड़ेगा इस वेबसाइट से इस वेबसाइट के अंदर जो मेरा about पेजे इसके अंदर मैं इसको यूज करूंगा तो मैं इंपूर्ट करूंगा about map को तो मैं किसी के साथ मैं about map को यूज करूंगा जो मेरा about map है उसको मैं यूज करूंगा यूज करूंगा इसको यहां पर ऐसे तरह करूंगा फिर उसके बाद में जो क्लास इसका मैं इसको इंपूर्ट करूंगा इसका बेसिकली जो भी क्लास है तो इसमें मैं इंपूर्ट करूंगा जो मेरा आप फोल्डर करना मैं एक डॉप डॉट श्लैश जो मेरा स्टाइल से उसके अंदर में जाओंगा रिष्टाइल के अंदर बेसिकली क्या है साइल के अंदर बेसिकली मेरा about map है जो मेरा मार्जिन होगा जो मेरा मार्जिन होगा वह बेसिकली होगा 10 पिक्सल का पैडिंग 10 पिक्सल का मार्जिन पैडिंग करने के बाद मैं जो यह मेरा div है उसको में दूँगा as a main class मैं इसको class दूँगा about map underscore main तो मैं इसको कपी करूँगा about map underscore map को मैं .paste करूँगा and यहां पिक्सल की about underscore main जो है उसका height होगा generally 50bh या 60bh and 60bh करने के बाद इसका दूँग बिर्ट होगा 100% and बिर्ट के बाद मैं कहुँगा कि इसमें होगा एक background color जो कि मैं अभी के लिए brown रख देता हूं ताकि मुझे okay margin 0px 10px करना है 10px करना है okay and अब यह प्रवर्म सह बता हूं तो yes it was soft मैं और पर जाओंगा देखने का मेरा यह पर बॉर्डर है तो यहां पर मेरे कर आए यह चीज आ गया है तो मैं आपको दिखाता हूं सब्सक्राइब दो यह जो मैंने यूज करा है यहां पर images तो मेरे पास यह तो मेरे पास यह तो पहला यह तो मैं यहां पर यूज करूंगा map3.js को देखता हूं यह कैसा लगता है तो मैं क्या कहूंगा तो मैं कहूंगा कि देखो भाई तुम्हारा background क्लर के साथ साथ एक background image होगा जिसका URL होगा map-3.jpg और मैं यहां पर देखो यह map-3.jpg यह यहां पर आया चीजिए था बट नहीं आ रहा है क्योंकि कि यह मेरे को map के अंदर मिलेगा तो map-3.jpg आप देखे तो यहां पर मेरे को देखने को मिल गया है अगर मैं map2 यूज़ करता तो यह कैसा रहता तो map2 अगर मैं यूज़ करता तो मेरे को कुछ ऐसा दिखता या फिर हमनों यह करने के बाद मैं करोगा कि देखो map बैक्राउंड गडूर हो करने के बाद चोंए बैक्राउंड रेपीट है उसको कर दो नो रीपीट करने के बाद जो बेक्ट्राउंड का जो पोजीशन नहीं साइज हो है वो कर दो पूरा कवर एंद फिर यह कुछ आपको इस तरीके से लिखेगा और अब यहां पर मैप वन रखता तो मेरी हिसाब से जो मैं मुझे रखना चाहिए वो यह नहीं करना है क्योंकि बैक्राउंड अगर मैं इमेज जैसे करके यूज करूगा तो वह इमेज ठीक से आएगा ही नहीं इसका इसपेक्री टीशल से प्लोग पीड़ेगा एं उसके साथ सब उसका बश्यक्राइज भी लेगा तो मैं एक डिफ बनाऊंगा डिफ डिफ डाट एम अंडर्शोर इमेज नाम का मैं एक डिफ बनाऊंगा एड इस डिफ के अंदर ये में यूज करूगा अजिए करने को अगर मैं देख तो मेरा इमेज यहां पर आ गया चीग है और इसका बेक्राउंड निए पहले मैं इसमें डिफ ली कर देता हूं और डिफ लेट एक प्वार्श करने के बाद जो मैं इसका जिस्टिफाइड गर्ण डॉगा वो करूँगा सेंचर एंड जो एलई नाइटम करूँगा वो करूँगा शैंटल अधिये करनेके पाद यह मेंज मेरा सेंटर मैं शरिये एक उसी के साथ मैं जो मेरा यह एक ब्राउन करां इसको मैं करूंगा ब्लैक ब्लैक एंड यह करने के बाद अगर आप देखोंगे तो भी मेरे को पुछ यह जादी देगा इसी में सबसे पहले तो मैं कहूंगा आई मंदस को में करूंगा अनमे करूंगा के लिए को भाई तुम्हारा होने बाला है बैक ग्राउंड कलर्स होगा वह मालनों अभी मैं बैदरान कलर्स का रखता हूं तुम्हारा बेसिकली जो हाइट होगा वह अगर मैंने 50 किया है तुसको 40 देता हूं राइंडर इसका जो विर्थ होगा वह कुछ 80 VH होगा वह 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 वीडेग तो मैं अगर अभी देखो तो यह में कुछ इस तरीके तरीके देखे रहे हैं अटकर फ्रस्स थीं वह दो तुम्हारा है यहां पर मैं इसको पराम से 50 गंसे तो अब यह कुछ इस सरी के लिए दिखेगा जो की सही है पिर मैं यहां पर इच्छे से मेज़े लगा पांगा मैं कहते हूँगा कि भाई दिखो तुम्हाना जो है वो बैक्ग्राउंड तुम्हाना जो वो सब जाएंके बॉटर रेडिये होगा वो कुछ 30 बीक सरका होगा और जो ओवर्फलो होगा इसको ही रेंग करें यह करने के बाद मैं सिंप्ली यहां पर करना कि देखो वाई जो दॉट एम इंडर्सको इमेज़े है इसके अंदर एक इम्जी टेक्ट इस इम्जी टेक्ट को करण यहां पर मैं कहते हमां कि हाई दी करेंग करते हैं तो मैं तो यहां पर मैं गारना चाहा होका ऑन मान दो करना 60 गर सकता हूं तो इसका प्राव्ब्म थोरा से सॉक्राइब हो जाए आप देख तो यह कुछ चीज तरीके दिख रहा है बट 60 भी नहीं 55 लिखते हैं अगर प्राइए तो और हाइट करने के पाद अगर मैं इसमें फिल्टर लगा तो मैं फिल्टर को मैं ग्रे स्केल को जिरो प्रॉइंट 3 कर दो तो यह भी कुछ चीज तरीके दो दिख रहा है नहीं हम लोग यह इसको कुछ चीज तरीके से कर सकते हैं और कितना काफी हैर हमारा एबोट पेज भी काफ काफी तूड कर बाकि यह हमारा एबोट पेज हैं अब आएगा सर्विसे सेक्षण और कॉंटर शेक्षण तो यह सेक्षण कंप्रीट करने कबाद हमारा यह वेबसाइट जो है वह कंप्रीट हो जाएगा अगर मोई इसको पूस्ट करना चाहिए तो तरसक तो आदके बीड दीडिया है और इसाफ करूव करूँगा यह मेरा मेंट जी में जभी यह यूँज कर लेताँ तो यहां पर में सिंप्ली ऐसे राउंन साइज में रखना जाएँ तो मैं हो भी कर सकता हूं अगर मुढशी करना होता तो मैं क्या करता मैं इस पो स्टाइट्स में एबाउट करता कुछ यहां पर हैं मैं कहता कि देखो यहां पर जो इमेज है इस डिफ के अंदर यह जो में डिफ है न है इस डिफ के अंदर एक और मेरा इमेज वने वाला है और मैं इसको इमेज का नाः बहुता है आज अब यहां पर सब्सक्राइब इसको याँ अब कर दोगा अभी मैं यह कुछ चीज तरीके मैं यहां किसके अदर है इसके पोजीशन को मैं कर दूंगा अनि यह पोजीशन करने के बार मैं सिंप्ली यहां पर यूज कर सकता हूं पोजीशन एपसलूट का तो मैं कहुंगा कि जो मेरा डॉट आईजी एटस्पोर आई-एमजी है ठीक है तो मैंने यह क्लास रखा था इसको करो इसको एपसलूट कर दो तो यह पर पोजीशन क्या होता है कि एपसलूट से जएगा यह कुछ यहां पर आजाए अगर हम लोग इसको और ज्यादा यह करना चाहिए तो उम लोग कर सकते हैं मैं कह सकता हूं कि भाई तुम्हारा जो है वह सब तो इसका ग्रेश कर में बढ़ प्रेशन तो एक्सलूट हो गया और लेट से जो है वह तुम 20VH लेट से मूव हो जाओं तो लेट से क्या हो जाएगा 20 पिक्सल हो जाएगा पट मुझे कुछ राइट से चाहिए तो मैं लेट से ही मान लोग कर जाता हूं अब यह कुछ यहां पर निकर रहा है और अगर मैं थोड़ा सा बार बना हूं 62 आप सिंप्ली 65 कर दोइंट तो यहां पर हो गाएगा एंड देन मैं इसमें कर सकता हूं कि भाई जो तुम्हारा बोर्टर रेडियेश होगा वो कुछ 50 पिक्सल का होगा एंड देन बोर्टर रेडियेश 50 पिक्सल करने कवादी पुछी तरीके दिखना है और जो स्टाइलिंग है आप यहां पर देना जाते हैं वो ची यार आधिक विल्यों में इतना ही बिलते हैं नेक्स विल्यों में और इस एक साथ हम रुका होता है 84 डे कंप्रीट अब अगरेका प्लेश कुप कर देरूप फॉलोग कर लेगे ना मिलते हैं नेक्स विल्यों में तो रहेंगे और बुद्बाए